दोस्तो दुनिया भर में मचलियों की प्रजाती की कोई कमी नहीं है लेकिन कुछ खतरनाक हैं तो कुछ बहुत खतरनाक तो कुछ सांत किसी का आकार बहुत बढ़ा है तो किसी का आकार बहुत छोटा तो चलिए इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं दुनिया की सबस प्रजाती है या 4-200 मीटर की गहराई पर टटी जल के रेतीले या कीचल भरे छेतरों में होती है इसकी लंबाए 11 संटीमीटर तक होती है इस प्राडी को कभी कभी सार्वजिनिक एक्क्योरियम में रखा जाता है रेद गोबी एक रेतीले रंका होता है जिसके किनारे पर गहर प्राइब में पाए जाती है इसकी लंबाए 10 संटीमीटर तक होती है यलो हेट जोफिस आम तौर पर फ्लोरिडा में पाए जाती है और उतले छेतरों में भी पाए जाती है जहां बिल निर्मार के लिए सामागरी उपलब्द होती है यह मचलियां 70 प्रजातियों तक के 3. नियाउन गोवी यह बहुत छोटी टारपीडो की आकार की मचली है हाला की आकार प्रजातियों के अनुसार थोड़ा भिन होता है यह आम तोर पर लगबग 2.5 सिंटीमीटर लंबे होते है नाक के सिरे से लेकर पूछ तक इंद्र धनुसी धारियों के साथ इनका सरीर काल होता है धारियों का रंग प्रजातियों के अनुसार भिन होता है यह आम तोर पर मांसाहारी होते है यह देखने में भी बहुत खुबशूरत लगती है इसलिए लोग इसे एक क्योड़ में रखना पसंद करते है नंबर 4 ट्रिम टॉम नैनस यह मचलियां हिंद महासागर और पसंद्रि गोवी की प्रजाती है या मूल रूप से 20-30 मिटर की गहराइं में पाई जाती है या प्रजाती एक सेंटीमीटर तक लंबी होती है इस मचलि की लंबाई 6 सेंटीमीटर तक बढ़ सकती है यह मचलि एक सफेद सरीर पर 4 तिर्ची भूरी धारिया और 1 बिशिष् पर चटानों से सटे रेतीले या रेत मलवे के तल में रहती है। ये मचली देखने में भी भहुत खुबसूरत लगती है। इसकी लंबाई मात्र 11.5 mm तक होती है। इस प्रजादी को एक केवरे में लोग रखना पसंद करते हैं। इस नर मचली की लंबाई 6.2 से 7.3 mm के होते हैं। अगर आप इस मचली को अपनी नंगी आखों से देख सकते हो तो साबित कर देता है कि आपकी आखे बहुत तेज हैं। क्योंकि इस मचली का आखा 0.33 इंच होता है। जो की इतना छोटा है कि आपको इस मचली को देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूत पर सकती है।